आतियों, मुझे याद है कि साल 2015 में जब मैं जर्मनी आया था, तो स्टार्ट अप इंडिया भ्यान एक आइडिया के स्टर पर था, शब्द कान पर पड़ते थे, तब स्टार्ट अप बल में भारत का कोई नाम निशान नहीं था, कोई जानता ही नहीं था, आज भारत में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्ट अप इको सिस्टिम है, एक समय था, जब भारत साधारण से, साधार स्मार्ट पॉन भी बहार से मंगाता था, आज भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मोबाइल फोन मेनिफेक्टरर है, और अब भारत में बड़े मोबाइल दुनिया भर में जा रहे हैं। साथ आठ साल पहले, जब मैं आप जैसे साथियों से चर्चा करता था, तो हमारी बायोटेक इकडोमी दस बिलियन डॉलर याने पचत्तर हजार करोब रुपिय की हुआ करती थी। आज ये आठ गुणा अधिक बढ़कर असी बिलियन डॉलर यानि छे लाग करोब रुपिय को पार कर चुकी है। कर चर्चियों!